ओम हिंदी एकता मंच के अध्यक्ष ब्रुजे सिंग दोरा गुडी पाडवा वन नव वर्ष के सूव औसर पर हिंदु नव वर्ष के स्वागत वगतुvan स coffi यात्रा मुंबई के मलाड पस्चिम इस्थित मालवनि मैं शोभायात्रा निकाली गई इस दवरान हजारों की संक्या में हिंदू मुसलिम इस सभायात्रा में शामिल होकर हाथ में भगवा जंडा लेकर ब्रिजेश सिंग के साथ कदम से कदम मिला कर इस यात्रा में शामिल हुए इस सोभा यात्रा में भाजपा सांसत गोपाज शिट्टी और कई भाजपा नेता कारेकरता मौझूद रहे सोभा यात्रा का नेतित्यों कि अब ब्रिजेश सिंग ने मीडिया से बाच्चित में क्या कुछ कहना था ब्रिजेश सिंग का और साथ ही आए हुए अथितियों का ये आपको सुनाते हैं अब निश्यत हिंदु नौवर्श गुडी पड़वा के अउसर पर मारोनी परिशर में हमारे नेता आर्यू सिंग जीवन साफ जीवन साफ सुनिल पोली ब्रिजे सिंग दिलिप पंडिद हमारे महमंत्री यूनुज भाई ये सारे लोगों ने मिलकर बाच हजार लोगों का ये शोबा यात्रा निकला है मैं मानता हूँ के मालूनी के इतियास में इस प्रकार का सोबा यात्रा इससे पहले भी बहुत बड़े बड़े निकले है लेकिन ये सबसे अच्छा सोबा यात्रा आज निकला है मैं मानता हूँ के देश के प्रदान मंतरी सनमाने नरेजर मोदी जी जिस तरह से हिंदूत्वा को हिंदू राश्य बनाने के लिए आगे बढ़ रहे है पूरे दुनिया में हिंदूस्तान का नाम हो रहा है बारत देश में हिंदूों का मनोबल दिन से दिन बढ़ते जा रहा है और हिंदू समाज और हिंदू विचारदारा पूरे दुनिया को साथ में लेकर चलने की मानसिक्ता रखती है हम हमेशा अपने साथ साथ में आवरों का भलाई का सोचते हैं और सुछते ही नहीं तो हम काम करके भी निकाते हैं इसलिए मैं परमात्मा के चर्णों में प्रात्ना करूँगा कि आने वाले दिनों में दरेज़ा मोदी जी का वस्ला और बुलंद हो दुनिया के बाजार में भारत देश का नाम हो और इस देश के जो हिंदू मानस है हिंदू विचारदरा हिंदू हिंदू तब यह ने way of life यह सुप्रीम कोट ने डिपाइन किया उसमें सभी लोग आ गए और सभी लोगों को साथ में लेकर चलने की सोच और समझ परमातमा हम सब्सक्राइब करते हैं उनका जो संसा है उस संसा के माध्यम से अच्छे-च्छे लोग कूपियों भी काम करते हैं और एक विजन है उनके पास काम करने का लोगों को जोड़ने की समता है मैं मानता हूं कि इसको और तेजी से और रफ्तार से आगे बढ़ाना चाहिए हम सब सब्सक्राइब का देख हिंदूत्व को मजबूत करना यही होना चाहिए हिंदूत्व एक बहुत बड़ा पेड़ है एक बहुत बड़ा वटब रुख्ष है और उसमें जो फल लगेंगे वो सारे समाज को खिलाने के बाद में बचेगा तो हम भी खाएंगे इस मानस्तिक् सब्सक्राइब करने से को कोई रोपने सकते हिंदूत्व क विचार धराई यह है कि फल की अपेक्षा मत करो काम करते रहो और काम करते रहें गया प्रश्द में इसमें सभी हिंदु एक साथ मिलकर एक मंच बनाई वे हिंदु एक्ता मंच अक्रॉस दपार्टी इसमें जैसे मैं भारती जनता पार्टी से हूं तो मैं उसका अद्ध्यक्ष हूं उस जवाब दरी मुझे दी हुई है जो सुषेना की विवाग प्रमुक है वि संसे के है अशोक मारी को खजिनदार है और आप पूरी टीम अगर आप देखेंगी तो एक हिंदु संगडनी से नाते हम लोग यहां पर यहां यात्रा कर रहे हैं और जब हिंदु शंगडन की हम बात करते हैं तो हिंदू सबको साथ लेकर चलता है इसलिए इस यात्रा में आपको अपने मुसल्मान भाई भी दिखेंगे और वो सहयोग भी कर रहे हैं जामा मस्जिद के पास आप जाएंगी तो उसके पहले उन्होंने भी पानी अगरा की विवस्ता की है तो यह बदलाओ की जरूर एक लहर है कि सभी समाज को साथ लेकर हम लोग चलने की कोशिस कर र इस जो धोरण पर प्रधानमंत्री जीने सुरुआत की उसी धोरण पर हम सभी कारे करता यह चल रहे हैं और कोशिस कर रहे हैं कि सब साथ मिलकर चलें और उसका प्रतिसाद भी मिल रहा है हमें कहीं से भी कोई अपोजिशन नहीं मिला कहीं कुछ ने मिला जामा मस्जीद के जो सदर है ऐगे से बात किया जमीन बहुत है को असलम सट्ट ने इसके लिए अच्छा चालंगे और अपना सहयोग भी देंगे इसलिए मैं हमाज की तरफ से इक dla मंच की दरफ सबी का बहुत बहुत धन्वाद भी इस आपके मादम से देना चाहता हूं कि उन्होंने बढ़कर हमारा सहयोग करने के लिए उन्होंने आगे आए और वह सहयोग कर रहे हैं हिंदुत का एक नया उदय है मालोनी में और मालोनी की जनता अच्छी तरह से इस गुड़ी पारवा के तेवहार को मना रही है और जो उससा और जोसा आप देख रहे हैं मालोनी में एक नया सवेरा हो रहा है और इस सवेरे का स्वागत हो रहा आज ब्रजेश सिंग के नित्रत में ही ये कारकरम हो रहा है और उनकी संगठन चमता आज सडकों पर मालवनी के दिख रही है और इसी तरह वो संगठित करते रहे तो मालवनी ही नहीं पुरा मलाड और उत्तर मुंबई का एक हिंदू संगठन बहुत अच्छी तरह से काम करेगा और उनका नत्युत भी निखर के आएगा क्या लगता है मालवनी में बदलाओं की और कितनी जारा जरूरत है अब यहां पर जरूरत तो हमें सा रहती है और जितनी कोशिस होगी उसमें और ज्यादा ब्रिद्धी होगी और हम आगे बढ़ते रहेंगे